हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल मस्ट स्टडी सपोर्ट में। दोस्तों, हम रेलवे के एग्जाम में आए हुए प्रॉफिट लॉस के प्रश्नों को हल कर रहे हैं। इसका एक वीडियो हो चुका है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। देखिए इस प्रश्न में क्या कह रहा है। कह रहा एक व्यक्ति ने छियानवे रुपये में कोई सामान खरीदा और उसे पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेच दिया, तो सामान का विक्रय मूल्य क्या है। ठीक है, छियानवे रुपये में कोई सामान खरीदा मतलब सीपी, क्रय मूल्य कितना है हमारा छियानवे रुपये। ठीक है, और उसको पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेच दिया। मैंने कहा था किसी भी चीज़ का सीपी अपने आप में कितना होता है, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, और उसको पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेच दिया, लाभ कितना हमारा पच्चीस परसेंट, तो एसपी हमारा कितना हो गया विक्रय मूल्य एक सौ पच्चीस परसेंट। कितना हो गया एक सौ पच्चीस परसेंट। तो हमारा क्रय मूल्य कितना था छियानवे रुपये, और हमने बेच दिया उसको पच्चीस परसेंट के लाभ पर, मतलब एक सौ पच्चीस परसेंट में। तो हम अगर छियानवे का एक सौ पच्चीस परसेंट निकाल लेंगे तो हमारा एसपी आ जाएगा। ठीक है, तो निकाल लीजिए छियानवे का एक सौ पच्चीस परसेंट, हल कर लीजिए, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, इसको हल कर लीजिए, चार से काट दीजिए छियानवे को, कितने बार में कट जाएगा चौबीस बार में, क्या बचा चौबीस गुणे पाँच, चौबीस गुणे पाँच करेंगे कितना आ जाएगा एक सौ बीस रुपये। तो हमारा विक्रय मूल्य कितना आ गया एक सौ बीस रुपये। ठीक है, यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर। तो कौन सा विकल्प सही है, ए नंबर। ठीक है, देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा था, कह रहा था छियानवे रुपये में कोई सामान खरीदा और पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेच दिया। ठीक है, सीपी दिए था हमारा छियानवे रुपये। देखिए सीपी अपने आप में कितना होता है हंड्रेड परसेंट, पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचा तो विक्रय मूल्य हमारा कितना आ गया एक सौ पच्चीस परसेंट। तो हमने छियानवे का एक सौ पच्चीस परसेंट निकाल दिया, कितना आ गया एक सौ बीस रुपये। ये क्या हो जाएगा हमारा एसपी। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, नौ सौ पच्चीस रुपये में खरीदा गया एक खिलौना सोलह परसेंट की हानि पर बेचा गया, तो खिलौने का विक्रय मूल्य कितना था। ठीक है, देखिए सीपी कितना दिया हमारा नौ सौ पच्चीस रुपये। ठीक है, देखिए सीपी अपने आप में कितना होता है हंड्रेड परसेंट, और इसको सोलह परसेंट की हानि पर बेच दिया गया। सौ रुपये की वस्तु थी और सोलह परसेंट की हानि पर बेच दिया गया, तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा सौ परसेंट में हम सोलह घटा देंगे, कितना आ गया विक्रय मूल्य हमारा दस में छः गए चार, नौ में एक गए आठ, चौरासी परसेंट। ठीक है, तो विक्रय मूल्य हमारा कितना आ गया चौरासी परसेंट। क्रय मूल्य कितना दिए थे नौ सौ पच्चीस रुपये, अगर हम नौ सौ पच्चीस का चौरासी परसेंट निकाल लेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा विक्रय मूल्य। ठीक है, अब देखिए पच्चीस से काट दी, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस से इसको काट देंगे कितना आ जाएगा सैंतीस। ठीक है, अब दो से इसको काट दीजिए, सॉरी चार से काट दीजिए सीधा, चार दूनी के आठ, चार इक्यानवे चार, कितना आ गया सैंतीस गुणे इक्कीस। ठीक है, गुणा करेंगे कितना आ जाएगा सात सौ सतहत्तर। ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। ये क्या हो गया हमारा खिलौने का विक्रय मूल्य। कौन सा विकल्प सही है बी नंबर। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखिए इसमें क्या कह रहा है, एक वस्तु बीस परसेंट की हानि से चौबीस सौ रुपये में बेची जाती है। बीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए उसका विक्रय मूल्य कितना होना चाहिए? ठीक है, एक वस्तु है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य अपने आप में कितना होता है हमेशा हंड्रेड परसेंट। ठीक है, उसको क्या किया गया, बीस परसेंट की हानि पर बेच दिया गया, लॉस पर। कितनी लॉस पर? बीस परसेंट की लॉस पर। तो हमारा एस पी कितना हो जाएगा, अस्सी परसेंट। सौ परसेंट की वस्तु थी, बीस परसेंट की हानि पर बेच दिया तो विक्रय मूल्य कितना आ जाएगा, अस्सी परसेंट। और अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी दी है, चौबीस सौ। ठीक है, अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी दी है, चौबीस सौ। तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चौबीस सौ में हम क्या कर देंगे, अस्सी से भाग कर देंगे, कितना आ जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, आठ तिया चौबीस, तीस। तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, तीस। तो हमारा क्रय मूल्य कितना था, सौ परसेंट। एक परसेंट की वैल्यू तीस है तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सौ गुणे तीस। तो विक्रम क्रय मूल्य हमारा कितना आ गया, तीन हजार रुपये। ठीक है, अब क्या कह रहा है उसमें, कह रहा है बीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए उसका विक्रय मूल्य कितना होना चाहिए। सौ की वस्तु थी, उसमें बीस परसेंट का लाभ कमाना है, मतलब तीन हजार की वस्तु थी, उसमें बीस परसेंट का लाभ कमाना है, तो तीन हजार का हम एक सौ बीस परसेंट निकाल देंगे। निकाल दीजिए एक सौ बीस बटा सौ, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो कट गया, तो कितना आ गया, बारह बारह बावन चौबीस बारह तीन छत्तीस, छत्तीस सौ रुपये। तो बीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए हमको वस्तु को कितने में बेचना चाहिए, छत्तीस सौ रुपये में। ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर, कौन सा विकल्प सही है, डी नंबर। ठीक है, देखिए इसमें क्या कह रहा था, एक वस्तु बीस परसेंट की हानि से चौबीस सौ रुपये में बेची जाती है। अब देखिए कि कोई वस्तु का क्रय मूल्य अपने आप में कितना होता है, हंड्रेड परसेंट, उसको बीस परसेंट की हानि पर बेच दिया, मतलब कितने में बेचा, अस्सी परसेंट में। अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी दी है, चौबीस सौ रुपये। एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, तीस। तो हमको क्रय मूल्य निकालना था, क्रय मूल्य कितना था, सौ परसेंट, तो सौ परसेंट की वैल्यू आ गई तीन हजार। अब कह रहा था बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उसका विक्रय मूल्य कितना होगा। तीन हजार की वस्तु थी, इसमें हमें बीस परसेंट का लाभ कमाना था, तो तीन हजार का हमने सीधा एक सौ बीस परसेंट निकाल दिया, तो कितना आ गया, छत्तीस सौ रुपये। ठीक है, यदि हम वस्तु को छत्तीस सौ रुपये में बेचेंगे तो हमको बीस परसेंट का लाभ प्राप्त होगा। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये सारे क्वेश्चन पेपर में आए हुए क्वेश्चन है। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है एक घड़ी की एम आर पी सैंतालीस सौ पचास रुपये है तथा उसकी बिक्री पर बारह परसेंट की छूट दी जाती है। यदि दुकानदार ने उस घड़ी को अड़तीस सौ पचास रुपये में खरीदा हो तो उसका लाभ कितना होगा। ठीक है, खरीदा हो मतलब सी पी कितना दिया हमारा क्रय मूल्य, अड़तीस सौ पचास रुपये। ठीक है, अड़तीस सौ पचास रुपये में उसने खरीदी और उसने क्या किया, एमआरपी पे उसकी बारह परसेंट की छूट दी जाती है। ठीक है, एमआरपी पे, एमआरपी कितनी है, सैंतालीस सौ पचास, उसने बारह परसेंट की छूट देकर बेच दिया, तो सैंतालीस सौ पचास का बारह परसेंट निकाल देंगे, निकाल दीजिए सैंतालीस सौ पचास का बारह परसेंट, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, दो छक्का बारह, दो पंचे दस। ठीक है, पाँच से इसको काट देंगे, पनम पैंतालीस, पचम पच्चीस, तो पंचानवे गुणे छः कितना आ गया, पाँच सौ सत्तर, मतलब पाँच सौ सत्तर रुपये की क्या दी गई हमको, छूट। ठीक है, एमआरपी कितनी थी, सैंतालीस सौ पचास, और पाँच सौ सत्तर रुपये की छूट दी दी गई, तो बेचा कितने का उसने, विक्रय मूल्य यानी कि एसपी, देखिए सैंतालीस सौ पचास की एमआरपी थी, उसमें से बारह परसेंट की छूट दी दी गई, तो सैंतालीस सौ पचास का बारह परसेंट कितना निकला, पाँच सौ सत्तर रुपये। तो सैंतालीस सौ पचास में पाँच सौ सत्तर को घटा देंगे, कितना आ जाएगा, इकतालीस सौ अस्सी। ठीक है, देखिए उसका क्रय मूल्य कितना था, अड़तीस सौ पचास, और उसने बेचा कितने की, इकतालीस सौ अस्सी की, तो उसका लाभ कितना हो गया, लाभ निकाल लीजिए, उसका लाभ पूछ रहा था, तो देखिए इकतालीस सौ अस्सी रुपये की उसने बेची और अड़तीस सौ पचास रुपये का खरीदा था, तो उसका लाभ कितना आ गया, घटा दीजिए, जीरो आठ में पाँच गए तीन, ग्यारह में आठ गए तीन, तो तीन सौ तीस रुपये का उसको क्या हो गया, लाभ। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर, तो कौन सा कल सही है, बी नंबर। ठीक है, देखिए इसमें क्या कह रहा था, कह रहा था एक घड़ी की एमआरपी कितनी है, सैंतालीस सौ पचास, तथा उसकी बिक्री पर बारह परसेंट की छूट दी जाती है। मतलब एमआरपी जो उसका अंकित मूल्य था सैंतालीस सौ पचास था, उसमें बारह परसेंट की छूट देकर उसको बेच दिया जाता है। तो सैंतालीस सौ पचास का हमने बारह परसेंट निकाला, कितना आ गया, पाँच सौ सत्तर। सैंतालीस सौ पचास की वस्तु थी, पाँच सौ सत्तर की उसमें छूट दे दी गई, तो बेचा कितने की, इकतालीस सौ अस्सी रुपए की बेच दी। और उसने घड़ी को कितने में खरीदा था, अड़तीस सौ पचास में, तो उसको लाभ कितने का हुआ, इकतालीस सौ अस्सी में हमने अड़तीस सौ पचास घटा दिया, कितने का लाभ हुआ, तीन सौ तीस का। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है, एक बैग को अड़तालीस रुपये में बेचने पर राहुल को बीस परसेंट की हानि हुई, तो बीस परसेंट का लाभ अर्जित करने के लिए बैग का विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए। उसने एक बैग को अड़तालीस रुपये में बेचा और उसको बीस परसेंट की हानि हुई, तो देखिए सीपी अपने आप में कितना होता है, हंड्रेड परसेंट लिख लीजिए। ठीक है, और उसने बेचा तो कितने परसेंट की हानि हुई, लॉस कितने का हुआ, बीस परसेंट का, तो उसने कितने की बेची होगी, एसपी हमारा कितना आ गया, अस्सी परसेंट। ठीक है, और अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी दी है, अड़तालीस रुपये, अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी दी है, अड़तालीस रुपये। ठीक है, यही तो कह रहा था। देखिए एक बैग को अड़तालीस रुपये में बेचने पर राहुल को बीस परसेंट की हानि हुई। मान लिया हमने बैग का सीपी कितना होगा, सौ परसेंट, और उसमें बीस परसेंट की हानि हो गई, तो बेचा उसने कितने का, अस्सी परसेंट का, और क्वेश्चन में कितना दिया, अड़तालीस रुपये, तो अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी दी, अड़तालीस रुपये, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अड़तालीस बटे अस्सी। ठीक है, अब इसको काट दीजिए, सोलह से सोलह तीन अड़तालीस, सोलह पंचे अस्सी, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, तीन बटा पाँच। तो सीपी निकाल लीजिए इससे, एक परसेंट की वैल्यू तीन बटा पाँच, तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन बटा पाँच गुणे सौ, काट दीजिए, बीस पंचे सौ, बीस तिया साठ, तो हमारा क्रय मूल्य कितना निकल आया, साठ रुपए। ठीक है, देख लीजिए साठ रुपए की कोई वस्तु थी, अड़तालीस रुपए अड़तालीस रुपए में बेच दी, तो उसको कितने का हानि हुई, बीस परसेंट की। अब क्या कह रहा है, यदि उसको बीस परसेंट का लाभ अर्जित करना है तो बैग का विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए। तो देखिए बैग का क्रय मूल्य कितना है, साठ रुपए, और उसमें उसको बीस परसेंट का लाभ अर्जित करना है, तो बैग का विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए। तो एसपी कैसे निकालेंगे, साठ रुपए की वस्तु थी, उसमें बीस परसेंट का लाभ निकालना है, तो हम एक सौ बीस बटा सौ कर देंगे, हल कर लीजिए इसको, तो एसपी हमारा निकल आएगा एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, बरछंग बहत्तर। कितना एसपी निकला है हमारा, बहत्तर रुपए। यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर। ठीक है, अगर उसको बीस परसेंट का लाभ कमाना है तो बैग को कितने रुपए में बेचना पड़ेगा, बहत्तर रुपए में। ठीक है, कौन सा कल सही है, ए नंबर। ठीक है, देखिए इसमें क्या दिए थे, कह रहे थे एक बैग को अड़तालीस रुपए में बेचने पर राहुल को बीस परसेंट की हानि हुई। मान लिया हमने बैग का क्रय मूल्य कितना था अपने आप में सौ परसेंट, और उसमें इसी को बीस परसेंट की हानि हुई, तो मतलब बैग को उसमें कितने में बेचा होगा, अस्सी परसेंट में, और अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी दी है, अड़तालीस रुपए, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, तीन बटा पाँच। तो सीपी कितना था सौ परसेंट, एक परसेंट की वैल्यू तीन बटा पाँच, तो सौ परसेंट की कितनी निकल आई, साठ रुपए। मतलब हमारा बैग का क्रय मूल्य कितना निकला है, साठ रुपए। और उसमें क्या कह रहा है, यदि उसको बीस परसेंट का लाभ कमाना है तो बैग का विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए। साठ रुपए की वस्तु थी, उसमें बीस परसेंट का लाभ कमाना है, तो साठ का हमने सीधा एक सौ बीस परसेंट निकाल दिया, कितना आ गया साठ का एक सौ बीस परसेंट, बहत्तर रुपए। यदि हम बहत्तर रुपए में बेचेंगे तो हमको बीस परसेंट का लाभ होगा। ठीक है, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन रेलवे के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें क्या कह रहा है, मीना ने एक वस्तु को पच्चीस सौ रुपये में खरीदा तथा उसे क्रय मूल्य से पच्चीस परसेंट ज्यादा मूल्य पर बेचा, ठीक है, तथा उस पर एक सौ पच्चीस रुपये कर अदा किए, इसका लाभ ज्ञात कीजिए। ठीक है, मीना ने एक वस्तु को कितने रुपए में खरीदा, सीपी कितना आ गया, पच्चीस सौ रुपये, क्रय मूल्य कितना है, पच्चीस सौ रुपये। ठीक है, अब कह रहा है उसने क्रय मूल्य से पच्चीस परसेंट ज्यादा मूल्य पर बेच दिया, मतलब एसपी कितना हो जाएगा, उसने क्रय मूल्य से मतलब पच्चीस सौ का पच्चीस परसेंट ज्यादा पर बेच दिया, तो पच्चीस सौ का सीधा हम क्या कर देंगे, एक सौ पच्चीस परसेंट निकाल लेंगे, तो एसपी हमारा आ जाएगा, तो एक सौ पच्चीस बटा सौ, दो जीरो दो जीरो कट जाएगा, गुणा कर दीजिए कितना आ जाएगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, दस दो, पच्चीस से करने पच्चीस, पच्चीस छः इकतीस, तो विक्रय मूल्य कितना आ गया हमारा इकतीस सौ पच्चीस। ठीक है, लेकिन अभी उसने क्या किया है, तथा उस पर उसने एक सौ पच्चीस रुपए कर अदा किए। पच्चीस सौ की वस्तु थी, देखिए कुल लागत मूल्य कितना हो गया उस वस्तु का, लागत मूल्य देखिए पच्चीस सौ रुपए की वस्तु थी और उसने एक सौ पच्चीस रुपए कर अदा किए, तो उसका कुल वस्तु कितने की पड़ गई, जोड़ दीजिए कितने की पड़ गई, छब्बीस सौ पच्चीस की। ठीक है, और उसने बेची कितनी की, इकतीस सौ पच्चीस की, तो उसको लाभ कितने का हुआ, तो इकतीस सौ पच्चीस में छब्बीस सौ पच्चीस घटा दीजिए, कितने का लाभ हो जाएगा, पाँच सौ का। ये क्या आ गया हमारा लाभ। ठीक है, यही हमसे पूछ रहा था, ये क्या हो जाएगा आंसर, तो कौन सा विकल्प सही हमारा, ए नंबर। ठीक है, देखिए इसमें कह रहा था मीना ने एक वस्तु को पच्चीस रुपए में खरीदा, क्रय मूल्य था वस्तु को पच्चीस सौ रुपये, और उसने क्रय मूल्य से पच्चीस परसेंट ज्यादा मूल्य पर बेच दिया। एसपी कितना आ गया हमारा इकतीस सौ पच्चीस रुपये, लेकिन उस पर उसने एक सौ पच्चीस रुपये कर भी अदा किए थे वस्तु पर। पच्चीस सौ की वस्तु थी और एक सौ पच्चीस रुपये उसने उसका टैक्स भी दिया, तो उसको कुल वस्तु कितने की पड़ गई, छब्बीस सौ पच्चीस की, और उसने बेचा कितने की, इकतीस सौ पच्चीस की, तो उसका लाभ कितना हो गया, पाँच सौ रुपये। ठीक है, यही हमसे पूछ रहा था। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है एक दुकानदार फल खरीदने और बेचने में कम तौल का उपयोग करके 25% तक धोखा देता है, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत क्या है। ठीक है, देखिए दुकानदार फल बेचने में भी और खरीदने में भी कम तौल का उपयोग करता है, यानी कि बेचने और खरीदने में दोनों में लाभ कमा रहा है, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत निकालना है। तो देखिए इस तरह के सवालों को हल करने के लिए एक सूत्र होता है, क्या होता है, प्रतिशत वृद्धि। प्रतिशत वृद्धि बराबर क्या होता है, A plus B plus A B बटा सौ। ठीक है, तो अब देखिए हल कर लीजिए इसको इसकी सहायता से, तो उसका लाभ प्रतिशत निकल आएगा, तो प्रतिशत लाभ निकाल लीजिए। देखिए ए भी मतलब खरीदने में भी 25% और बेचने में भी 25% का धोखा देता है, तो ए भी हमारा 25% हो जाएगा और बी भी 25% हो जाएगा, प्लस ए गुणे बी यानी कि 25 गुणे 25 बटा सौ। ठीक है, तो 25 25 जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, 50, प्लस 25 गुणे 25 करेंगे कितना आ जाएगा, 625 भागे सौ। हल कर लीजिए इसको, पचास पचास छः सौ पच्चीस में सौ से भाग देंगे कितना आ जाएगा, छः दशमलव दो पाँच। जोड़ दीजिए इसको, कितना आ जाएगा, छप्पन दशमलव पच्चीस। तो कुल लाभ प्रतिशत हमारा कितना आ गया, छप्पन दशमलव पच्चीस। ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर, कौन सा विकल्प सही है, बी नंबर। ठीक है, देखिए इसमें कह रहा था एक दुकानदार फल खरीदने और बेचने में कम तौल का उपयोग करता है, ठीक है, यानी कि बेचने में भी लाभ कमा रहा है और खरीदने में भी लाभ कमा रहा है, और कितने का कमा रहा है, पच्चीस परसेंट का, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत निकालना था। तो देखिए इस सवाल को लगाने के एक सूत्र होता है, प्रतिशत वृद्धि बराबर A plus B plus A B बटा सौ, ठीक है। देखिए वह खरीदने में भी पच्चीस परसेंट का लाभ कमा रहा था और बेचने में भी, तो ए भी पच्चीस हो जाएगा और बी भी पच्चीस, ठीक है। तो रख दीजिए ए प्लस बी यानी कि पच्चीस प्लस पच्चीस प्लस ए बी बटा सौ यानी कि पच्चीस गुणे पच्चीस बटा सौ, पच्चीस में पच्चीस जोड़ेंगे कितना आ गया पचास, पच्चीस गुणे पच्चीस करेंगे छः सौ पच्चीस बटा सौ, तो पचास प्लस छः सौ पच्चीस में सौ का भाग करेंगे कितना आ जाएगा छः दशमलव दो पाँच, ठीक है, जोड़ देंगे कितना आ गया छब्बीस दशमलव दो पाँच, ठीक है, यही क्या आ गया उसका कुल लाभ प्रतिशत, ठीक है। ठीक है, तो आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।